हरे कृष्णा सभी को। आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं floor touch kurti. इसके साथ मैं यहाँ पे बॉक्स वाला नेक जो है इसको रेडी करूँगी। तो अगर आप वीडियो को कम्प्लीटली वॉच करते हैं तो आप इस kurti की कटिंग और स्टिचिंग ईजिली कर पाएंगे। तो यहाँ पर इस kurti को बनाने के लिए हमने 2 मीटर का फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की जो अर्ज है ये 1.5 मीटर की है। अगर आपके फैब्रिक की अर्ज नॉर्मल है तो आपको इस kurti को बनाने के लिए चाहिए 2.5 मीटर का फैब्रिक। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे इसका मेज़रमेंट कर लिया। टोटल फैब्रिक 2 मीटर है और इसकी जो अर्ज है वो यहाँ पे 1.5 मीटर की है। तो
अब हम इस फैब्रिक को फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर हम kurti की कटिंग करते हैं तो ज़्यादातर हम फ्रंट और बैक एक साथ कट करते हैं। तो मैं यहाँ पे दोनों को एक ही साथ कट कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो अलग-अलग भी इसको कट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है दोनों पार्ट एक साथ कट करनी है, तो इसलिए मैंने फैब्रिक को 4 फोल्ड करके रखा है। तो मैंने अपनी वाली साइड यहाँ पे बंद है और दूसरी साइड मैंने यहाँ पे ओपन रखा है। अब ऊपर से जो फैब्रिक है उसको हम स्ट्रेट करके निकाल देंगे।
इसके बाद हम kurti की लेंथ मेज़र करेंगे। तो जो kurti की लेंथ है यहाँ पे रेडी वो है यहाँ पे 50 इंच यानी कि 50 इंच। अब इसमें हमने 1 इंच का मार्जिन लिया है ऊपर दबाने के लिए और नीचे फोल्ड करने के लिए। तो यहाँ पर हमने 51 जो है पूरी लेंथ ले ली है। अब यहाँ पर हम शोल्डर मेज़र करेंगे। तो शोल्डर 13 इंच के हैं जिसका हमने हाफ किया है तो आएगा यहाँ पे 6.5 इंच। इस साइड हम यहाँ पे मेज़र करेंगे आर्म होल को। तो आर्म होल हमने लिए हैं यहाँ पे 6.5 इंच के। अब इस तरीके से 6.5 इंच लेके हम यहाँ पे एक बॉक्स बना लेंगे। अब आर्म होल में हम गोलाई देंगे, फ्रंट की देंगे हम 1 इंच की और बैक की हम देंगे 1.5 इंच की। तो इस तरीके से फ्रंट और बैक आर्म होल की हम यहाँ पे गोलाई दे देंगे। अब इसके बाद ये वाला जो यहाँ पे लाइन है यहाँ पर हम करेंगे चेस्ट का मेज़रमेंट। अब इंची टेप को इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर 13.5 इंच मेज़र करेंगे और ये हमने मेज़र किया है कमर के लिए। अब दोबारा से हम यहाँ पे इंची टेप को लेंगे और 20.5 इंच पे मेज़र करेंगे। अब इन निशानों को हम सीधा कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने लाइन को स्ट्रेट कर लिया। अब जो पहली वाली लाइन है यहाँ पर हम करेंगे चेस्ट का मेज़रमेंट। तो यहाँ पर आपका जो भी चेस्ट मेज़रमेंट है उसका आपको 4 पार्ट लेना है। तो यहाँ पर चेस्ट मेज़रमेंट है 42 इंच, 4 पार्ट करने पे आएगा यहाँ पे 10.5 इंच। तो हमने 10.5 इंच जो है वो चेस्ट के लिए मार्क कर लिया। अब यहाँ पर हम करेंगे कमर का मेज़रमेंट। कमर 38 इंच है, 4 पार्ट करेंगे तो आएगा 9.5 इंच। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे मेज़र कर लिया। अब इस वाली लाइन पे हम करेंगे बैक का मेज़रमेंट। तो बैक है यहाँ पे 44 इंच, 4 पार्ट आएगा यहाँ पे 11 इंच यानी 11 इंच। इस तरीके से हमने तीनों को मेज़र कर लिया। अब यहाँ पर हम इस तरीके से, आप चाहें तो स्केल से, नहीं तो आप फ्री हैंड से इसको शेप दे सकते हैं। तो ये जो है ये हमारा फिटिंग का शेप हो गया। अब यहाँ पर हमें लेना है मार्जिन। तो अब आप अपने अकॉर्डिंग 1 इंच, 1.5 इंच या 2 इंच मार्जिन जो है वो यहाँ पे ले सकते हैं।
अब इसके बाद जो है नीचे तक हम इसको पूरा प्लेन ले जाएंगे जहाँ पर हमें चाक बनाने हैं, ठीक है। अब इस साइड से हम यहाँ पर हाफ इंच जो है यहाँ पे डाउन करेंगे शोल्डर को और इसके बाद जो हमने मार्किंग करी है बाहर वाली मार्किंग पे इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से पूरी नीचे तक जो है हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पर हमारे फ्रंट और बैक पार्ट कट हो चुके हैं। अब हम करेंगे स्लीव्स की कटिंग। तो स्लीव्स के लिए हमने फैब्रिक को 4 फोल्ड करके रखा है। यहाँ पर जो हमने स्लीव्स की लेंथ ली है विद मार्जिन वो 19 इंच है। इस साइड से हमने लिया है 10.5 इंच। अब यहाँ पर जो हमारी स्लीव्स रेडी हैं वो यहाँ पर हैं 17.5 इंच। इसके बाद हम यहाँ पे 1 इंच नीचे फोल्ड लगाएंगे और आधा इंच जो है यानी कि हाफ इंच जो है वो हम ऊपर सिलाई में दबाएंगे। तो हमने टोटल 1.5 इंच जो है वो एक्स्ट्रा लिया है। अब जो ये ओपन वाली साइड है यहाँ से हम 3 इंच या 3.5 इंच अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे ले सकते हैं और इस तरीके से यहाँ पे हम स्लीव्स का शेप दे देंगे। मोरी वाली साइड हम यहाँ पे फिटिंग लेंगे जो कि 5.5 इंच है। इसके बाद मैं यहाँ पे 1.5 या 2 इंच जितना आपको मार्जिन लेना हो उतना आपको मार्जिन लेके इस तरीके से यहाँ पे इसको शेप दे देना है। अब जो हमने स्लीव्स की मार्किंग करी है उसी पर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारी स्लीव्स की जो कटिंग है ये कंप्लीट होती है। अब इस तरीके से स्लीव्स के बिल्कुल सेंटर में हम एक कट लगाएंगे और इस तरीके से इसको ओपन करेंगे। अब जो फ्रंट वाली साइड आपको रखना है उस साइड आपको यहाँ पे छाट लगाना है और ये चीज़ चेक कर लीजिएगा, ये जो पार्ट आपने रखे हैं एक सीधा और एक उल्टा होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से हमने छाट लगा के इस कटिंग को कंप्लीट कर दिया। अब हम करेंगे यहाँ पे फ्रंट नेक की कटिंग। तो यहाँ पर हमने लिया है कैनवास, इसको मैंने इस तरीके से डबल किया है। अब यहाँ पर जो हम नेक की विड्थ लेंगे वो 3 इंच है और लेंथ हम लेंगे यहाँ पे 6 इंच, जिसमें से हमारा ऊपर जो है लगभग हाफ इंच जो है दब जाएगा, तो 5.5 इंच रेडी आएगा। अब इस तरीके से यहाँ पर इसको मेज़र करके एक बॉक्स बना लेंगे। तो यहाँ पर बस हमें सीधी सीधी लाइन जो है इनको मिला लेना है और कुछ नहीं करना है। अब इसके बाद जो है मैं यहाँ पे लगभग 1 इंच चौड़ी जो है ये पट्टी रखूँगी। आप इस पट्टी की चौड़ाई जो है वो कम भी रख सकते हैं, ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो हमने इस तरीके से 1 इंच चौड़ी, तो सबसे पहले हमने जो है अंदर वाली मार्किंग की कटिंग करी है, उसके बाद बाहर वाली मार्किंग की। तो इस तरीके से हमने फ्रंट नेक जो है वो हमने कैनवास पे कट कर लिया है। I hope आपको ये समझ आ गया होगा। अब जो है हमें इस तरीके से एक फैब्रिक लेना है चौकोर, इसके ऊपर इस नेक को हम रख के पेस्ट कर देंगे। अब बाहर से जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट करेंगे और हाफ इंच फैब्रिक छोड़ेंगे और इसको इस तरीके से फोल्ड करके इसको रेडी कर लेंगे।
अब यहाँ पर हमने लिया है फ्रंट पार्ट को, यहाँ पर हम छाट लगा लेंगे जो हमने स्टार्टिंग में मेज़र किया था। तो इस तरीके से हमने आर्म होल में जो छाट था उसको लगा लिया है। अब इस तरीके से जो हमने अभी नेक रेडी किया था उसको हम यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में रखेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कट लगा सकते हैं बीच में, जिससे कि आपको ध्यान रहे कि आपको सेंटर में रखना है, नहीं तो आप मार्किंग कर सकते हैं। अब इस तरीके से जो कैनवास है बिल्कुल इसके किनारे से हम सिलाई लगाएंगे, जो हमारा नेक का शेप है उसमें। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है। अब अंदर का जितना भी फैब्रिक है उसको हम कट करके हटा देंगे, केवल हाफ इंच छोड़ेंगे। उसमें जो है हम इस तरीके से छोटे छोटे कट लगा लेंगे। अब इसको पट्टी जो है हमारी, इसको हमें करना है रॉन्ग साइड के लिए फोल्ड, लेकिन अभी हम इससे फोल्ड नहीं करेंगे, अभी हम इसको साइड करते हैं। हमने लिया है अब यहाँ पर बैक पार्ट। बैक की नेक की विड्थ रखी है हमने यहाँ पे 2.75 इंच और लेंथ हमने रखी है 3.5 इंच। इस तरीके से मेज़र करके हमने यहाँ पे पहले एक बॉक्स बनाया, उसके बाद हमने यहाँ पे गोलाई का शेप दे दिया। अब जो हमने शेप दिया है इसी में हम जो है यहाँ पे इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है मैंने, आप देख सकते हैं चौड़ाई में मैंने कम लिया है, क्योंकि जो हम इसको अटैच करेंगे पट्टी को तो वो हमारा सिलाई में चला जाएगा। अब यहाँ पर हमने इसी तरीके से एक पट्टी ली हुई है बची हुई, इसके ऊपर जो अभी हमने नेक की कटिंग करी थी उसको रखना है। अब जो नेक का शेप है उसी को हम कट कर लेंगे। अब इसके बाद मैंने इस पट्टी की चौड़ाई रखी है लगभग 0.75 इंच और इस तरीके से इसको गोलाई में ही कट कर लिया है। अब इस पट्टी का जो बाहरी हिस्सा है इसको हम इस तरीके से फोल्ड करके रेडी करेंगे। अब हमें लेना है हमारा बैक वाला पार्ट, उसके ऊपर इस पट्टी को इस तरीके से रखेंगे जिस शेप में ये है, और उसके बाद यहाँ पर हम पॉइंट वर्क की सिलाई लगा के इसको अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने अटैच कर लिया है। अब यहाँ पर इस तरीके से छोटे छोटे कट लगा लेंगे और इसको रॉन्ग साइड यानी कि पीछे की तरफ इसको फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से हमने इसको सिलाई लगा के रेडी कर लिया है। तो ये हमारा बैक नेक जो है वो रेडी हो गया है। ठीक है, तो ये हमारी जो अब नेक की चौड़ाई है वो 3 इंच ही हो गई है। अब हमने लिया है यहाँ पे फ्रंट वाला पार्ट, इसके ऊपर रखेंगे बैक पार्ट को उल्टा करके और जो शोल्डर वाली साइड है यहाँ से जो हमारी पट्टी लगी है इसको ओपन करेंगे और इस तरीके से दोनों साइड से यानी दोनों शोल्डर जो है वो अटैच करेंगे। शोल्डर अटैच करने के बाद इसको हम इस तरीके से ओपन करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारी पट्टी है इस तरीके से यहाँ पे पट्टी के साथ सारा मार्जिन हम एक साइड करेंगे और इस तरीके से इसको फोल्ड कर देंगे। सेम ऐसे ही हमें दूसरी वाली साइड भी करना है। तो यहाँ पर हमने इस तरीके से इसको फोल्ड करके सिलाई लगा ली है। तो ये हमारे नेक जो है फ्रंट और बैक कंप्लीट हो चुकी है। अब हम यहाँ पे स्लीव्स को लेंगे और स्लीव्स को जो यहाँ पे मोरी वाली साइड है इसको हम 1 इंच फोल्ड करेंगे। जितना आपने मार्जिन लिया हो उसी अकॉर्डिंग आपको फोल्ड करना है।
तो यहाँ पर हमने इस तरीके से स्लीव्स को फोल्ड कर लिया। अब हमें लेनी है हमारी kurti. इसको इस तरीके से मैंने ओपन करके रखा है। अब जो साइड हमने यहाँ पे कट लगाया था फ्रंट वाला, वो साइड हमें फ्रंट वाली साइड रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से हम रखेंगे और सेंटर वाला जो कट है उसको बिल्कुल बराबर रखना है, वो इधर उधर नहीं होने चाहिए। और इस तरीके से स्लीव्स को उल्टा करेंगे और यहाँ पर हम सिंपली यहाँ पे सिलाई लगा के इसको अटैच करेंगे। यहाँ पर बस आपको दो चीज़ बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है। एक तो हमारा जो कट है वो बिल्कुल बराबर आना चाहिए, सेंटर में आना चाहिए। दूसरा जो हमने छांट लगाया था वो हमारा फ्रंट में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से हम लगा के स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। सेम ऐसे ही दूसरी वाली साइड की जो स्लीव्स है उसको भी हमें अटैच करना है। तो उसमें भी आपको यही चीज़ ध्यान रखनी है, कट जो है वो आपका बिल्कुल सेंटर में हो। तो इसका भी हमने छांट फ्रंट साइड रख के दोनों साइड की स्लीव्स को अटैच कर लिया है। स्लीव्स हमारी अटैच हो गई। अब हमें इसमें करना है फिटिंग। तो फिटिंग करने के लिए इसको इस तरीके से उल्टा करके रखेंगे। अब यहाँ पर जो हमने फिटिंग के मार्क किए थे, चाहे तो आप वही वाली मार्किंग पे सिलाई लगा लीजिए, अदरवाइज़ आप दोबारा से मेज़र करके भी इसको सिलाई लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हमने मोरी वाली जो फिटिंग है उसका मार्क किया जो कि 5.5 इंच है। और इस तरीके से वहाँ से मार्किंग लेते हुए जो हमारा बैक का मार्क है वहाँ तक हम इस निशान को लेके आएंगे और यहाँ तक जो है हमें सिलाई लगा के इसको कंप्लीट करना है। सेम ऐसे ही दूसरी वाली साइड भी हमें, आप चाहें तो यहाँ पर इसको रख के इस तरीके से छाप सकते हैं निशान को, नहीं तो आप दूसरा मार्क कर सकते हैं। तो इसको भी हमें सेम वैसे ही सिलाई लगाकर बैक के निशान तक जो है वो सिलाई को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसकी फिटिंग कर ली है। तो यहाँ से स्टार्ट करके मैंने यहाँ तक जो बैक वाला मार्क था वहाँ तक सिलाई को किया है, उसके बाद सिलाई को बैक कर दिया। अब नीचे की जो साइड थी यहाँ पे 1.5 इंच, वो हमने यहाँ पे इस तरीके से फोल्ड करके चाक को रेडी किया है। अब नीचे तक जो है हमने ये चाक जो है वो स्ट्रेट रखे हैं और उसके बाद लेंथ को मेज़र करके नीचे का फैब्रिक फोल्ड कर दिया है। तो इस प्रकार आज की इस वीडियो में हमने इस floor touch kurti को रेडी कर लिया है। तो उम्मीद करूंगी गाइस आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई होगी। कमेंट में ज़रूर बताइएगा आज की वीडियो आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।